जनता पार्टी आज हर्स दिसंबर से पूरे देश में जनसंपर के बियान कर रही है पब्लिक एविरनिस कमपेंग क्योंकि जो अपोजिशन पार्टी खास कर कॉंग्रेस और ये क्रिमिनल लेफ्टिस्ट देश को प्रवोक करने में लगे हुए हैं देश में खास कर माइनॉर्टी मुस्लिम कमुणिटी को उसका रहे हैं घलत फेमिया पैदा कर रहे हैं इसलिए सारे देश में हमें केंपेंग चला रहे हैं कि ये जो सिटिजन एमिंडमेंट एक्ट आया है उसकी वास्तविक्ता क्या है आज कश्मीर विस्थापित जिला भी अपने इस ड्यूटी को पूरा कर रहा है हम भी केंपेंग पूरे लाके में कर रहे हैं पूरी जहां-जहां हमारा कंसेंट्रेशन हैं इस बारे में हम दो-तिन चीजें आप सब के सामने रखना चाते हैं उसके बाद बागे भी खासकर हमारे सीनियर लीडर ऑनरेबल एक्स ए आपों का हम सारे दंड बुगत रहे हैं पूरे सौथ एशिया में दरम के आदार पर उन्होंने विभाजन कर दिया और वो विभाजन भी बिल्कुल इमॉरल तो था ही वो डिस्क्रिमिनेटरी था अगर हम 1941 की पॉपलेशन सेंसेस अगर हम देख लेते हैं तो बारत में जो म पाकिस्तान बनी वो जो टोटल इंडियन नेशन की टेरिटरी थी उसका 22.something परसंटेज था और इस 13 परसंट में भी हमारे यहां बहुत से मुस्लिम भाईयों ने जुनोंने टू नेशन थेरी को रिजक्ट किया वो बारत में ही रहे तो एफेक्टिवली 10 परसंट से कम पॉ इसलिए हम सीख सारे मिलकर यह जो गलत डिविजन हुआ था वो टेरिटरी हमको वापस लेनी होगी एक दूसरा यह जो सिट्जन एमिंडमेंट एक्ट है हम शुरू अगर 47 से ही करते हैं तो महत्मा गांदी जी से लेकर जवारलाल नहरू हो कॉंग्रेस पार्टी हो या बाक प्राचार हो रहा है उनको जब भी वो चाहे बारत आ सकते हैं और उनको पूरा समान के साथ यहां नागरिक्ता मिल जाएगी उस वादे को महत्मा गांदी जी के उस प्रौमिस को हमने पूरा करने का काम कर दिया है यह नागरिक्ता देने वाली citizenship देने वाली एक्ट है यह कि तरनार्थियों के साथ जिनके प्रताड़ना हुई हम हमें द्यान में है एक रिंकी कुमारी करके जिसने पाकिस्तान के सुप्रीम कोट में चिला चिला कर कहा था जैज से कि मुझे यहीं पर गोली मार दो मुझे वापस इन के हाथों में नहीं दे दो उसके बाद भी वहां उनको नागरिकता देने के उनको समान देने का यह थोड़ा सा एक काम जो सैंताली से भापू ने किया था वहां से शुरू करके हुआ था लेकिन किसी भी सरकार में जान बुझ कर वह ऐसा नहीं कि वो करना चाहते होंगे अगर करना चाहते तो जरूर किया होता उन्होंने न करने वाले लोग है वो आज कल फेक नेरेटिव खड़ा कर रहे हैं और लीड कर रहे हैं उसमें लीडिंग लाइटस है जावेद अक्तर साहब जैसे लोग उनको ये ध्यान में रखना चाहिए खासकर फैज कोई फरिष्टे नहीं थे उनको भी स्कूरूटनाइज करना है ऐसा ऐसी कौन सी वो इसमें है कि वो धरते क्यों हैं उसको स्कूरूटनाइज करने के लिए हम आज कल जब इत्यास देखते हैं तो उनकी बाकी भी कारणा में वो कोई साधात हुसेन मंटू नहीं थे हैज डिफरेंट है और लोग उसको आंकींगे उसको इवैलवेट करे इस में चाहे जाइवेद अक्तर को अच्छा लगे बुरा लगे इसें कोई फरक नहीं पड़ता है जिसने जो गलत काम किया है उसके बारे में भी और अच्छा positive किया है उसमें बारे में भी कोई है को इसमें से rational उसका एक क्ये होना चाहिए दूसरा हम देशवासियों से निवेदन करेंगे कि सिर्फ यह पॉलिटिकस के कारण जो हो रहा है उसमें वहकावए में नाए इस सिटिजन एमेंडमेंट एक्ट हमारा एक कमिट्मेंट था उसको पूरा किया है इसके बाद मैं सुरेंद्जी से निवेदन करूगा कि वह आग दूसरा कांगरस और अरंदिती राए